लेकिन ये छोटी सोच के लोग हैं, जो आज भी जातिबाद फैलाते हैं, चुवाचूद फैलाते हैं, और जो कभी देश के लिए प्रियोग में नहीं आया, जिसका कोई योगदान नहीं है, वो राष्टवादी बना घूम रहा है, लोगों से कपड़े उतार लिये जाएं, इनको नंगा बजार में कर दिया जाएं, ये चाते हैं, जो तलवारें चलाने लगे थे, गर्दन काटने लगे थे, वो बाबा मोहन बागवत की भी गर्दन काटने, भगबा उनकी बापौती नहीं है, बुद्ध का रंग है, मेरा चुराया है इनोंने, मनुस्मर्ती लाग और करना चाहते हैं, ये काम उनका आखी ने रह गया है, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर कोई खुस होगा तो भनते हैं, शुमे तरतन होंगे, अगर मानिय बेंजी प्रदान मंतरी बन जाती है, जिनका ये खून पी रहे हैं, यही लोग इनका खून पीएंगे और विबाद बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्या लगता है कि धर्म पर सवाल उठाना कितना सही है? तो दबरदस्ति आप थोप क्यों रहे हैं? किसने कहा कि आप दबरदस्ति थोप यह धर्म आपका आप उसे मानिये, मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं भारत-बारती सम्मेदान हमें इजाजद देता है, दिकार देता है, लेकिन दबरदस्ति कैसे कर सकते हैं ये लोग? जब पूरा देश एक जुट हो रहा है, सनातन हो रहा है, हिंदु हो रहा है, तो कुछ लोग बिरोध कर रहे हैं, कितना सही है, जब सारी एक सूत्र में बद रहे हैं, तो क्यों दिक्कत हो रहे हैं? बुद्ध के बाद पुष्मित्र सुंग पैदा हुआ, पुष्मित्र सुंग ने रामाइड लिखी, तो रामाइड की तो अमर तेरा चौदे सो साल भी नहीं है, बुद्ध के बाद इसलाम आया है, बुद्ध के बाद esizersais आये हैं, तो सनातन तो धर्म बुद्ध का धर्म है ये जो अफफ हैला रहे हैं पता चला कि हिंदू का सब्द लोग जान गए चोकि अंग्रेज सा नहीं बोल पाते थे हा बोलते थे इसलिए इस हिंदूओं को हिंदू कहने लगे पहली रामाइड बालमीकी ने लिखी है और उस बालमीकी रामाइड में बुद्ध को चोर कहा गया है तो आप जान लीजिए कि बुद्ध के बाद की रामाइड है ये दबरदस्ती नया मंदिर बना करके पुरान लिख देते हैं प्राचीन मंदिर ये इनका एजन्डा है लोगों को मुर्प बाते होगे तो सारे एक है और मोहन भागवत जी ने कहा कि जाती जो है सभी एक है जाती तो कुछ ब्रामणों कुछ ब्रामणों बनाने पंडितों ने देखिए जब देश भारत का ऐसी ओविश्य मायनोटी का व्यक्ति ब्रामणों की करतूत का उजागर करने लगा तो मोहन भागवत ने उनकी करतूतों को छुपाने के लिए बयान दिया है कि ब्रामण जाती है बनाई ये बयान उनका बिल्कुल सत्य है और ये इसलिए उन्होंने दिया ताकि जो ब्रामणों के खिलाफ नफरत देश में पैदा हो रही है ऐसी ओविश्य मानोटी को लोग जाग रहे हैं कि इन्होंने कम शंख्या बालों देश पर किस तरह से लूट मचाई है ये लोगों को पता चल रहा है इसलिए बयान दे करके इस मामले को ठंडा करना चाह रहे है तो जाती किसे ने बनाई है रजाती ब्राहमन ने बनाई और ये आदमी प्रकरती ने बनाया जाती खत्म है बिल्कुल जब भारती संब्यदान लागू हो गया तो पुरानी जितनी परंपराएं हैं वो शून निगोस्ट हो जाती है ऐसा भारती संब्यदान हमें अजाज़त देता है लेकिन ये छोटी सोच के लोग हैं जो आज भी जाती बाद फैलाते हैं चुआज़त फैलाते हैं और भारत का सर पूरी दुनिया में जुकाने का काम कर रहे हैं बिल्कुल देश संब्यदान से चल रहा है और आगे भी चलेगा इन चोरों की कोई बात मानने वाला नहीं है भारत में लोग जागरों खो रहे हैं समझदार हो रहे हैं ये चोर जो नफरत फैला रहे हैं उच नीच जाते बाद छुआ छूट फैला रहे हैं लोगों को आपस में लडा रहे हैं एक दूसरे को बांट रहे हैं धैंब के राह्ष्ट बादि जो शचे एक आए उन लोगों को यह नफरत कर रहे हैं और जो कभी देस के लिए प्रियोगं नहीं आया जिसका कोई योगदान नहीं है वह राष्टवारी बना घूम रहे है यह थोता राष्टवाद उनका खतम होने वाले यह कहा तो जा रहा है कि जो मोदी के सामने जब कोई टीक नहीं पाया तो कुछ ताक्तें हैं जो बाटने में लग गई अब सुद्रू को बाटने में लग गई दली तो भी सी देखिए राजनेतिक जो परिद्रश्य है वो यह है कि लोकतंत्र संब्यधान है इसलिए चाय बेशने वाले ब्यक्ति को प्रधान मंत्री बनने का मौका मिल गया लेकिन दुरभाग ये शी बात का है कि बिक्ती जिस लोकतंत्र से प्रधानमंत्री बना उसी लोकतंत्र को धनतंत्र में बदल करके बरबाद करके राजसाई लाना चाहता है आप ये देखिए कि जिस शीड़ी से जो बिक्ती चड़ा उसी शिड़ी को तोड़ रहा है खतम कर रहा है इसे और दुर्भाग की बात क्या हो सकती है अगर राजिसाई होती तो चाहे वेचने वाले मोदी को प्रदार मंतरी बनने का मुखा मिलता नहीं बनता लेकिन फिर भी वो लोगतंतर को खतम करने के फराक में लगे हुए हैं बाजपा वाले तो चाते ही हैं कि मनुस्मर्थी लागू की जाए जो जिसका पहले कारे नोंने बांठा था बो दे दिया जाए बाकि लोगों से खाना चीन लिया जाए लोगों से कप्डे उतार लिये जाएं इनको नंगा बजार में कर दिया जाएं ये चाते हैं लेकिन ऐसा हो नहीं पाएगा ये संब्धान से भारत चलता है और ये संब्धान से चलता रहेगा बहुत जादा मोहन भागवत जी का भी विरोज़वा टूटर पर कहा गया माफी मागो और माफी नहीं मागी उन्होंने अभी भी उनने का जाती पंडी तो नहीं नहीं मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो बाबा जलाद बन गए थे जिनका ईसुर पर विश्वास उट गया था जो को तलवार उठाने के जरूरत क्या है स्राप दे दो बसम हो जाएंगे बिरोद करने वाले यह सब ड्रामा है इनका भगवा उनकी बापाउती नहीं है बुद्ध का रंग है मेरा चुराया है इनोंने जी मेरा रंग है इनोंने चुरा लिया है भग रागो भग दोश्व गमोह वाना है ता यह बुद्ध का रंग है चौरी किया इनोंने और नफरत फैला दी इसी रंग के माध्यम से कौन सा बयान देखिए ऐसी ओविसी मानोटिक लोग इखटे हैं कोई दोराय नहीं है आगे चलके पता चल जाएगा इनको तो क्या रखता है दोजार चोविस का मुद्ध क्या रहेगा दो हजार चोविस में संब्यदान बना मनुस्पर्ति चुनाओ होगा जो मनुस्पर्ति को पसंद करेंगे वो भाजपा को बोट करेंगे जो संब्यदान को पसंद करेंगे वो भाजपा को उराने का काम करेंगे बाबा साथ डॉक्टर रां बेटकर के नाम सिर्श संसदबवन का नाम होना चाहिए, हम लोग माझ करते हैं बिल्कुल मानेगी, क्यों नहीं मानेगी, और नहीं मानेगी, तो जब सरकार हमारी बनेगी, हमारे लोग बनाएंगे तब उसका नाम बदल देंगे जैसे जैसे इन्होंने कुछ बनाया तो है नहीं नाम बदल रहे हैं और जब हम आएंगे तो हम भी नाम बदल देंगे क्या फरक पड़ता है अरे आएंगे प्लानिंग चर रहे हैं लगे हैं संगर्स जारी है उन्होंने सो साल मेहनथ कि हमें 10-20 साल तो मेहनथ करने दो साथ अब बिल्कुल नहीं उनका कुछ काम खतम होगे कुछ और बचा है वो खतम होने वाला है थोड़ा बहुत काम बचा है भी मनुस्मर्ति लागु और करना चाहते हैं ये काम उनका आखी रह गया है वो करना चाही रहें लगें संगर जारी है उनका और हमारा भी संगर जारी है गोल पे समयल का मतलब है कि जो निजी कड इन लोगों ने कर दिया है उस निजी कड की बज़े से सी ओबीसी को जो हम तो चाहते हैं पूरी दुनिया में सबसे ज़ाद कोई खुस होगा दो बंते सुमें तरतन होंगे अगर मांनीजी प्रदान मंत्री बन जाती है हमें क्या तकलीफ है हमें तो कोई अंबेटकरवादी समताबादी मानपताबादी इस देश का प्रदान मंत्री चाहिए हं सब्सक्राकाइब सरी लंका को भी आपने देखा इरा को भी आपने देखा अफगानिस्तान को भी आपने देखा लोगों नहीं तोड़ दिया है गहर में घुस करके, लोग ही भारत के तोड़ेंगे घर में घुस के इनको देख लेना आप, जिनका ये खून पी रहे हैं, यही लोग इनका खून पी एंगे, आप चिंता मत करिए, क्रांती की प्रिति क्रांती होने वाली है भारत में, जितना ये अती करेंगे उतनी ही अती ह सीबियाई एडी सब हमारी है क्या हमें डल लगना उससे जेल में सब हमारे लोग रहते हूं अभी चले जाएंगे तो क्या फरक फड़ता है हम तो अन्याय के खिलाप लड़ने वाले हमेशा लड़ते रहेंगे कोई मुश्किल नहीं है सच हमेशा पहले भी लड़ता था आज भी लड़ रहा है जूटे हमेशा गुट में रहते थे आज भी रहते हैं नहीं मुझे तो पुराना भारत चाहिए तक्षिला नालंदा उदंत पुरी बाला चाहिए जहां पुरी दुनिया की लोग पढ़ने आते थे नया भारत इन्होंने ऐसा बनाया कि एक भी विसो बेद्याले ऐसा नहीं जहां बच्चे पढ़ सकें कानाडा अश्टेलिया जर्मनी फ्रांस में पढ़ने जा रहे हैं यूकरेन में बिवियेस करने जा रहे हैं ये भारत की सचाई है लेकिन आप जैसे लोग कम सकम सही बात कह रहे हैं गोदी मीडिया की तो हिम्मत नहीं एक सब्द बोलने की बिग गए हैं दलाली कर रहे हैं जमीर वेजदिया है सारे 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 मीडिया वाले सब बिग गए हैं दलाली कर रहे हैं सत्य नहीं बोल पा रहे हैं यही इनके पास पारंगत है और यही इनका सबसे बड़ा ग्यान है